देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने दो बड़े प्याज लिए हैं, इनको काट लिया है। दो हरे टमाटर लिए हैं, आप लाल टमाटर का यूज़ कर सकते हैं। बारह तेरह लहसुन की कलियाँ हैं, छः हरी मिर्च हैं, एक बड़ा चम्मच मैंने अदरक लिया है, इसको मैंने घिस लिया था और थोड़ा सा गरम मसाला है। अब हमें एक पेस्ट बनाना है, देखते हैं इसके पेस्ट के लिए हम क्या करना है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर एक मिक्सी जार लिया है, इसमें मैंने अपना अदरक, लहसुन और मिर्च डाल दी है। अब जो ये टमाटर हैं वो भी मैं इसमें डाल दूँगी और एक जो इसको पीस लूँगी अच्छे से, और हम प्याज को ग्राइंड नहीं करेंगे। अब हम इसको पीस लेते हैं। देखिए दोस्तों, हमारा बढ़िया सा पेस्ट बनकर यहाँ पर तैयार है, बिल्कुल महीन हो गया है। यहाँ पर दोस्तों मैंने एक बाउल हरा मटर लिया है, इनको मैंने छील कर धुल लिया है। और मैंने यहाँ पर एक गिलास चावल लिए हैं, ये बासमती राइस हैं, इसको मैंने भिगो कर नहीं रखा था, बस ऐसे ही धुल लिया है। और इस गिलास से, ये पानी पीने का नॉर्मल गिलास है, इस गिलास से मैंने ये एक गिलास चावल लिए हैं। अब देखते हैं कि आगे हमें क्या करना है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो है गैस पर कढ़ाई रख दी है, उसमें मैंने आधा कप जो हमारे चाय का कप होता है उससे नाप कर आधा कप रिफाइंड ऑयल डाला है। आप यहाँ घी भी यूज़ कर सकते हैं। और मैंने आधा छोटे चम्मच इसमें जीरा डाला है। जब हमारा जीरा अच्छे से फ्राई हो जाएगा तब हम इसमें अपना खड़ा मसाला डालेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स मैं एक तेज़पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो चार लौंग और काली मिर्च, जावित्री यूज़ कर रही हूँ। आपके पास जो खड़ा मसाला हो वो आप डाल सकते हैं इसमें। जीरा फ्राई हो चुका है और अब हम इसमें अपना खड़ा मसाला डालेंगे। खड़ा मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें अपना प्याज डालेंगे जो हमने पहले से काट कर रखा था, और प्याज को हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। इसको फ्रेंड्स आप कभी भी बना सकते हैं जब आपका खाने का मन हो। इसमें आपको ज़्यादा झंझट की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ज़्यादा देर भी नहीं लगेगी। और आप इसको भगोने या कुकर में भी बना सकते हैं। अब हम इसको मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। इसमें पाँच छः मिनट का टाइम लग सकता है। फ्रेंड्स, प्याज अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसमें अपना जो पेस्ट है वो डालेंगे।
इस पेस्ट को फ्रेंड्स हम पाँच सात मिनट के लिए पकाएँगे ताकि ये अच्छे से प्याज के साथ घुल मिल जाए और जिसकी रॉ स्मेल है वो भी चली जाए। आप इसमें एक बात का ध्यान रखें कि ये जो कढ़ाई की सतह से चिपके नहीं, तो आप इसको बीच बीच में चलाते रहें। देखिए फ्रेंड्स, मसाला अच्छे से ये हमारा पक चुका है, इसका ये जो ऑयल छोड़ने लगा है और ये ब्राउन भी हो गया है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारी मटर थी वो डाल देंगे हम इसमें। अच्छे से मिलाइए इसको। अब मैं यहाँ पर एक चम्मच नमक डाल रही हूँ। अगर आपको कम लगे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। अच्छे से मिलाएं। फ्रेंड्स, मैं इसमें लाल मिर्च का या किसी और मसाले का यूज़ भी नहीं करूँगी, तो आप अगर तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप जो हरी मिर्च है वो और ज़्यादा डाल सकते हैं, या आप यहाँ पर थोड़ी बहुत लाल मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं। वो आपको इसी टाइम डालनी होगी नमक के बाद। दो चार मिनट फ्रेंड्स हम इसको ऐसे ही फ्राई करेंगे। अब देखिए दो चार मिनट हो चुके हैं। अब जो हमारे चावल थे वो मैं इसमें डाल दूँगी। चावल डालने के बाद आप इसको बिल्कुल हल्के से चलाइए, वरना चावल टूट जाएगा। एक दो मिनट हम इसको ऐसे ही रहने देंगे और फिर इसमें पानी डालेंगे। अब जिस गिलास में मैंने पानी लिया था मैं उससे एक गिलास पानी इसमें डाल रही हूँ। अब अच्छे से चलाएं इसको हल्के हाथों से बिल्कुल। बासमती राइस जो है फ्रेंड्स बहुत कम पानी लेता है, तो मैंने इसमें बस एक गिलास पानी डाला है। ये कुछ बासमती राइस की क्वालिटी भी होती है, तो अगर आपका चावल ज़्यादा पानी चाहता है तो थोड़ा सा पानी आप और ऐड कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग डालें। और आप इसको कभी भी बनाकर खा सकते हैं, अपने बच्चों को लंच में दे सकते हैं या टिफ़िन बॉक्स में दे सकते हैं, अपने हस्बैंड को दे सकते हैं ऑफिस में, या कभी भी इसको बनाकर आप इजीली खा सकते हैं। अब हम इसको उबलने देंगे और पाँच मिनट में ये बनकर तैयार हो जाएगा। इसको ढक दीजिए और तीन चार मिनट के लिए इसको पकने दीजिए। देखिए फ्रेंड्स, पानी सूख चुका है, मैंने गैस बंद कर दिया, ऊपर से धनिया डाल दिया। अब मैं इसको ढककर दस मिनट के लिए रख दूँगी प्रेशर में और उसके बाद आपको सर्व करके दिखाऊंगी। देखिए दोस्तों, आप हमारा जो हरा मटर का हरा भरा पुलाव है वो बनकर तैयार है और हमारा एक एक चावल जो है वो भी अलग दिख रहा है। आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और जल्द झटपट बनने वाला है। खाइए और एंजॉय कीजिए।